बहुत ही इम्पोर्टेंट लेसन है। इसमें हम लोग एक प्रोजेक्ट बनाना सीखेंगे, किस तरह से एक प्रोजेक्ट हम लोग रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक डेमो बना रखा है, जिस डेमो से मैं ये देखता हूँ कि किस तरह से ये प्रेजेंटेशन रेडी किया गया है। तो फर्स्ट हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं डेमो को, और डेमो के हेल्प से हम लोग सारा प्रोसेस देखेंगे। ये हम लोग का एक फ़ाइल रेडी किया हुआ है, ठीक है, जिसमें हम लोग इसको प्रेजेंट करने के लिए हम लोग यहाँ से फ्रॉम बिगिनिंग्स करेंगे जब, तो यहाँ पे हम लोग का ये एक प्रोजेक्ट है।
थोड़ा स्पेस लेकर
तो इस तरह से ये एक प्रोजेक्ट रेडी किया हुआ है,
और यहाँ मेंशन कर देंगे टैक्स इनवॉइस। ये जो बना रहे हैं ये हम लोग का टैक्स इनवॉइस है। यहाँ पे मेंशन कर देंगे टैक्स इनवॉइस। मेंशन करने के बाद इसको थोड़ा सा कंट्रोल शिफ्ट एंड कीबोर्ड से प्रेस करने से ये
ठीक है। तो ये हमारा जो प्रोजेक्ट है ये किस तरह से रेडी हुआ। तो आज का जो हम लोग का लेसन है वो प्रोजेक्ट के ऊपर है। वो चाहे किसी तरह का भी कोई प्रोजेक्ट हो, ये जस्ट एक कॉन्सेप्ट है। इस कॉन्सेप्ट के हेल्प से हम लोग वो प्रोजेक्ट को रेडी कर सकते हैं। फ़िलहाल हमारा जो प्रोजेक्ट है वो फ्रीडम फाइटर पे है। तो इसके लिए कुछ फाइल्स और कुछ फ़ोटोज़ हमने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, जिसके हेल्प से हम लोग ये प्रेजेंटेशन को रेडी करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं POWERPOINT को। यहाँ पे POWERPOINT स्टार्ट करेंगे।
इंटर करके थोड़ा स्पेस लेकर यहाँ पे कंट्रोल ई प्रेस करेंगे और यहाँ मेंशन कर देंगे।
Blank presentation as it is जैसे लेते हैं वैसे लेंगे। और यहाँ ब्लैंक प्रेजेंटेशन में हम लोग को किसी भी टेक्स्ट वगैरह का कोई ज़रूरत नहीं है, तो हम लोग उसको पहले यहाँ से इरेज कर देंगे। ओनली ब्लैंक रहना चाहिए। और व्यू में जाके ना यहाँ से हम लोग एक काम करेंगे, गाइडलाइन को ऑन कर लेंगे। गाइडलाइन हमारा हेल्प करेगा, वो जो बॉक्स हम लोग बनाएंगे हाफ हाफ के लिए हम लोग को ये गाइडलाइन का ज़रूरत पड़ेगा। तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट यहाँ पे इंसर्ट में जाएंगे और इंसर्ट में जाके शेप में जाएंगे। शेप में जाने के बाद यहाँ से एक बॉक्स इस तरह से पहले ड्रॉ कर लेते हैं। ये बॉक्स हमने ड्रॉ कर लिया। अब इस बॉक्स के अंदर में हम लोग को कलर फिल करना है, यानी इसका जो टेम्पलेट्स हो, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स्ट इसको टेम्पलेट्स कर लेंगे, टेम्पलेट्स टाइप का बना लेंगे। मतलब बुक का जो फ्रंट पेज होता है वो टेम्पलेट्स टाइप का दिखना चाहिए, मतलब सिंपल नहीं होना चाहिए। तो हम लोग यहाँ पे डबल क्लिक करके यहाँ से फॉर्मेट में जाके फील्ड में जाएंगे और फील्ड में जाने के बाद यहाँ से पिक्चर्स में जाएंगे। पिक्चर्स में जाने के बाद ऑनलाइन से भी हम लोग कुछ डाउनलोड कर सकते हैं इसके ऊपर, चाहे तो फ्रॉम फाइल में ऑलरेडी हमने डाउनलोड कर रखा है तो उसमें जाएंगे। और उसमें जाने के बाद यहाँ से हमारा फाइल डी ड्राइव में यहाँ पे हम लोग का टेम्पलेट्स ऑलरेडी बुक का टाइप किया हुआ है, ये हमने एक ले लिया। अब हम लोग को इसका जो गटर पोजीशन है, ये जो पोजीशन होता है ये गटर पोजीशन है, वो गटर पोजीशन हम लोग को रेडी करना पड़ेगा। तो वो हम लोग खुद से रेडी कर सकते हैं। यहाँ से जस्ट क्या करेंगे, एक इस तरह से एक ये बना लेंगे, थोड़ा सा इसका विड्थ को बढ़ा देते हैं और इसको थोड़ा सा हल्का सा डाउन कर देते हैं। करने के बाद इसको यहाँ से एक फील कलर यहाँ से हम लोग ले लेंगे, फील कलर यहाँ से कुछ भी एक ले लेते हैं और इसको फील इफेक्ट्स में जाके ग्रेडियंट्स का इसमें यूज़ कर लेते हैं इस तरह से। और इसका आउटलाइन नहीं चाहिए तो हम लोग यहाँ से आउटलाइन को नो आउटलाइन कर देंगे, ठीक है। अब क्या करना है, यहाँ पे एक सर्कल इसके अंदर में ऐसे ड्रॉ कर लीजिए, इस तरह से एक सर्कल रहेगा और इसको जो है ना पूरा पूरा वाइट कर दीजिए, पूरा पूरा वाइट कर दीजिए और नो फील कर दीजिए। ओके, अभी जस्ट यहाँ पे इसको क्या करना है, कंट्रोल प्रेस करके इसको कॉपी कर लेना है, सेम डिस्टेंस में करिएगा। और अभी ये ऐसे करके पूरा सिलेक्शन कीजिए और फिर यहाँ से यहाँ ले आइए, फिर यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन कीजिए, फिर इसको पूरा यहाँ से यहाँ कॉपी कर लीजिए, इससे जल्दी हो जाएगा, थोड़ा फास्ट होगा। यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन कीजिए, फिर यहाँ से यहाँ ले आइए, फिर उसके बाद जितना ज़रूरत है उसके हिसाब से यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। ये गटर हम लोग का रेडी हो गया। गटर रेडी करने के बाद अब हम लोग को क्या करना है, अब हम लोग को करना ये है कि यहाँ पे कुछ टॉपिक हम लोग को फ्रंट पेज में जो होता है वो हम लोग को टाइप कर लेना है। फर्स्ट हम लोग यहाँ से जाएंगे इंसर्ट में और यहाँ से लेंगे टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स लेने के बाद यहाँ पे एक टेक्स्ट बॉक्स इस तरह से ऐसे ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ करने के बाद यहाँ पे सपोज हमने टाइप कर लिया
इंक्रीज कर लेंगे और कंट्रोल बी से इसको फोल्ड कर देंगे।
वेलकम।
अब आ जाओ यहाँ पे हम लोग का
वेलकम टाइप करके इसको कंट्रोल ई से सेंटर सेक्शन में ले आइए और यहाँ पे बॉक्स पे क्लिक करके कंट्रोल शिफ्ट और ग्रेटर देन ये प्रेस करके इसको थोड़ा सा इसके साइज़ को इंक्रीज़ कर लीजिए। ऐसे तो हम लोग यहाँ से भी कर ही सकते हैं, तो ये शॉर्टकट मेथड हम लोग यूज़ कर रहे हैं। और इसका जो फॉन्ट कलर है उसको हम लोग यहाँ से सपोज वाइट कर देते हैं और यहाँ से बोल्ड कर देते हैं और यहाँ पे इसके फॉन्ट को थोड़ा सा लुक चेंज कर देते हैं। यहाँ से फॉन्ट थोड़ा सा डिफरेंट लेने से अच्छा लगेगा। बहुत सारा फॉन्ट यहाँ पे है दिया हुआ, कोई भी एक पर्टिकुलर फॉन्ट को हम लोग ले लेंगे। थोड़ा सा और अगर इसके विड्थ को बढ़ाना है तो यहाँ से विड्थ को थोड़ा सा बढ़ा लेंगे, साइज़ को भी थोड़ा बढ़ाना है तो साइज़ को भी थोड़ा सा बढ़ा लेंगे।
नंबर जो भी हो, एक्स वाई जेड, एक्स वाई जेड कुछ भी हो।
ठीक है, उसके बाद करना क्या है, उसके बाद नेक्स्ट हम लोग को यहाँ पे जो टॉपिक टाइप करना है उसके लिए जस्ट यहाँ से कंट्रोल होल्ड करके इसको मूव करके कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम लोग टाइप कर लेंगे द बुक ऑफ, ये सेंटेंस हमने टाइप किया। इसको थोड़ा सा एक काम करेंगे, इसको थोड़ा सा और ऊपर मूव कर लेते हैं, थोड़ा सा स्पेस चाहिए, इसको थोड़ा मूव कर लिया यहाँ पे, और इसको भी थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर मूव कर लेंगे और इसका साइज़ थोड़ा सा शॉर्ट कर लेंगे। कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से थोड़ा शॉर्ट कर लिया इसका साइज़ को। और अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना है, इसके भी फॉन्ट को थोड़ा सा चेंज करते हैं। सपोज़ यहाँ से ये एक फॉन्ट ले लिया। अब यहाँ पे हम लोग को फिर से क्या करना है, इसको कंट्रोल होल्ड करके नीचे कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम लोग टाइप कर देंगे फ्रीडम एंटर फाइटर।
के बाद यहाँ पे दिया हुआ है डेट, डेट भी कैपिटल्स कर लेंगे,
ठीक है, फ्रीडम फाइटर, इसको थोड़ा सा विड्थ को बढ़ा देते हैं। और फिर यहाँ से थोड़ा सा इसके फॉन्ट को यहाँ से हम लोग चेंज करेंगे,
डिस्टेंस ले उसके बाद यहाँ पे थर्ड में हम लोग का है रिवर्सल चार्जेस। अच्छा, और एक चीज यहाँ पे
थोड़ा सा और इसके साइज़ को इंक्रीज़ कर देते हैं।
चार लाइन चार, बट इसका जब हम लोग लेते तो काफी
ठीक है, तो ये हो गया हम लोग का फ्रंट पेज रेडी। अगर अपने हिसाब से इसको जैसा भी कलर करना चाहें तो यहाँ से हम लोग कलर भी चेंज करके रख सकते हैं। यहाँ से कलर अगर चेंज करना हो तो यहाँ से सबका अलग-अलग यहाँ से कलर हम लोग दे सकते हैं, जो भी कलर हम लोग को देना हो। ठीक है, फ्रंट पेज रेडी है हमारा। अब उसके बाद यहाँ से करना क्या है, करना ये है हम लोग को जस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे और कंट्रोल डी से डुप्लीकेट करेंगे। ये वाला स्लाइड पे क्लिक करके कंट्रोल डी से डुप्लीकेट करेंगे। डुप्लीकेट स्लाइड आ गया, ये नंबर वन में था, ये नंबर टू आ गया। अब नंबर टू में क्या है, हम लोग को ये सब टेक्स्ट वगैरह नहीं चाहिए, ये इसको हम लोग यहाँ से डिलीट कर देते हैं, इसको भी डिलीट कर देते हैं और इसको भी डिलीट कर देते हैं।
शॉर्ट हो गया।
और ये जो फील है ना, इसको यहाँ से हम लोग फील में जाकर, फॉर्मेट में जाकर यहाँ से फील कलर इसका यहाँ से वाइट कर देते हैं।
मेंशन किया हुआ है रिवर्स।
ठीक है, वाइट कर दिया। या फिर हम लोग सेम कलर रख सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। इसमें हम लोग जस्ट करेंगे क्या, एक बॉक्स ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे इंसर्ट में जाके शेप में जाएंगे, शेप में जाने के बाद यहाँ से एक बॉक्स हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। ठीक है, और बॉक्स को ड्रॉ करने के बाद इसका जो बैकग्राउंड है ना, इसके बैकग्राउंड को पूरा पूरा वाइट कर लीजिए। हो गया। अभी जस्ट आपको और एक काम करना है, यहाँ से थोड़ा सा इसको सही तौर से एडजस्ट कर लीजिए।
उसके बाद फिर से इंसर्ट में आइए, शेप में आइए। शेप में आने के बाद यहाँ से एक आपको एंगल वाइज कोई भी एक ले लीजिए। जैसे सपोज हमने ये वाला ले लिया, ये ले लिया। लेने के बाद यहाँ पे नीचे में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे करके ड्रॉ करेंगे।
रिवर्स चार्ज
ड्रॉ करने के बाद इसको थोड़ा सा राउंडेड कर लेते हैं।
के अंदर में
राउंडेड करने के बाद इसके अंदर में हम लोग को लिखना है, तो राइट क्लिक करके एडिट टेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे सपोज हमने टाइप कर दिया पेज,
स्लैश
पेज वन, ज़ीरो वन, ये हम लोग का पेज वन हो गया। ठीक है, अभी ये पूरा पूरा क्या करेंगे, यहाँ से इस, आ, इसको पहले रेडी कर लेते हैं पूरा पूरा, उसके बाद काम करेंगे इसमें। अभी हम लोग को जहाँ पे जिसका टॉपिक यहाँ पे पहले इस बुक में रखना है पेज वन में, वो हम लोग यहाँ पे सेट कर लेते हैं। तो उसके लिए हम लोग को क्या करना होगा, फिर से एक सपोज एक सर्कल ले लीजिए। एक सर्कल आपने यहाँ पे ऐसे ड्रॉ कर लिया, सर्कल आपने ड्रॉ कर लिया। सर्कल ड्रॉ करने के बाद अब इसके अंदर में जिसका हम लोग को टॉपिक चाहिए, तो पहले थोड़ा सा इसको मूव करिए, यहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा मूव करिए। मूव करने के बाद इसके अंदर में पहले फ़ोटोज़ लाना है, तो फ़ोटोज़ के लिए वही शेप फील्ड में जाइए, पिक्चर्स में जाइए, फ्रॉम फाइल में जाइए। फ्रॉम फाइल में जाने के बाद जो आपका फाइल है, जैसे सपोज़ हम लोग महात्मा गांधी का लेना चाहते हैं, तो हम लोग महात्मा गांधी का यहाँ पे ले लिया। लेने के बाद यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, ये महात्मा गांधी का फ़ोटोज़ इसमें आ गया। ठीक है, अब उसका जो टेक्स्ट है, उसका जो मीन्स जो उसके बारे में जो डेफिनेशन है और उसका बायोग्राफी है वो लाना है, तो उसके लिए पहले यहाँ से इंसर्ट में जाके एक टेक्स्ट बॉक्स लेंगे और टेक्स्ट बॉक्स लेके ना इस तरह से पहले ऐसे यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। ड्रॉ करने के बाद थोड़ा सा डाउन कर लीजिए यहाँ पे, ठीक है। और यहाँ पे अब आपको जो टेक्स्ट लाना है उसके लिए आप क्या करिएगा, उसके लिए यहाँ से थोड़ा मिनिमाइज़ करके जो हमारा फाइल है जो हमने रेडी कर रखा है उसके बारे में टेक्स्ट एक्सप्लेनेशन ऐसे डायरेक्टली हम लोग ऑनलाइन से डायरेक्टली ले सकते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे डी ड्राइव में ऑलरेडी पहले से डाउनलोड कर रखा है। तो हम लोग क्या करेंगे, वो वाला ओपन करेंगे। यहाँ पे देखिए ये माइक्रोसॉफ्ट Word के अंदर में सारा डेफिनेशन सभी फ्रीडम फाइटर का ऑलरेडी अवेलेबल है। तो हम लोग यहाँ से पहले इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बारे करने के बाद यहाँ से महात्मा गांधी का जो टेक्स्ट है उसको सिलेक्शन करके कीबोर्ड से कंट्रोल सी करेंगे। Control C for copy. Copy करने के बाद आप POWERPOINT में आ जाइए। POWERPOINT में आने के बाद यहाँ से राइट क्लिक करके यहाँ से एडिट टेक्स्ट कीजिए और यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। ये देखिए आ गया ये। अब इसको जो है थोड़ा सा सिलेक्शन करके फॉन्ट ठीक है, फॉन्ट साइज ठीक है ना रहने दीजिए, बोल्ड थोड़ा कर दीजिए और यहाँ से ना जस्टिफाई कर लीजिएगा। जस्टिफाई करने से स्टैंडर्ड लगता है टेक्स्ट। उसके बाद यहाँ से ना एक कलर ले लीजिए, कोई भी एक कलर, फील कलर, फील कलर यहाँ पे आपको फॉर्मेट के अंदर में मिलेगा फील कलर। तो फील कलर में यहाँ से आप मान लीजिए को, कोई भी कलर एक यहाँ पे ले लीजिए। लेने के बाद अब जो इसका हेडिंग है मोहनदास करमचंद गांधी, इसको आप सिलेक्शन करिए, कंट्रोल सी करिए और यहाँ पे जाके
और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा, इसको आप यहाँ फील कर
टेक्स्ट लीजिए। टेक्स्ट लेने के बाद फिर टेक्स्ट बॉक्स यहाँ से ऐसे करके ड्रॉ कीजिए। ड्रॉ करने के बाद
ये बॉक्स आपका हाइड हो जाएगा, ये आपको यहाँ पे पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे टेक्स्ट बॉक्स ये भी हो गया।
इसके अंदर में पेस्ट कर दीजिए। ठीक है, पेस्ट कर दिया आपने।
सेकंड वन हम लोग का है डिटेल्स ऑफ रिसीवर।
इसको कंट्रोल ई से सेंटर में ले आइए, इसको भी थोड़ा बोल्ड करिए, बोल्ड ऑलरेडी किया हुआ है। और इसका यहाँ से फॉन्ट जो है वो एरियल ब्लैक कर दीजिए, थोड़ा सा इसका विड्थ को
ये किस कॉलम मर्ज किया हुआ है, तो यहाँ पे दिखा रहा है डिस्काउंट रेट तक मर्ज किया हुआ है।
थोड़ा सा बोल्ड में दिखेगा।
आप यहाँ पे फिर से वापस आएंगे, यहाँ से आप जाकर
मोहनदास करमचंद गांधी। अब यहाँ से इसका भी चाहें तो हम लोग फील कलर ले सकते हैं, नहीं भी लेंगे तो भी चलेगा, ऐसे ले लेने से अच्छा होगा। यहाँ पे फील कलर यहाँ से जाके एक ले लेते हैं, सपोज़ यहाँ पे ये फील कलर दे दिया।
यहाँ से मर्ज करेंगे।
देने के बाद फॉन्ट कलर ठीक है रहने देते हैं, या अगर चाहें तो उसको हम लोग फॉन्ट कलर को रेड कर सकते हैं,
यहाँ से यहाँ तक सिलेक्शन कीजिए, इस पे भी राइट क्लिक करिए, इसको भी मर्ज कर।
इसको रेड कर दिया। ठीक है, ये हम लोग का एक पेज रेडी हो गया, मोहनदास दास करमचंद गांधी का पेज हम लोग का रेडी हो गया। अभी हम लोग को क्या करना है, करना सिर्फ इतना है, इसको और शिफ्ट को होल्ड करके रखेंगे, फिर इसको और फिर इसको और फिर इसको और ये वाला, ये सबको शिफ्ट को होल्ड करके सिलेक्शन कर लेंगे। शिफ्ट होल्ड करके सिलेक्शन करने के बाद अभी इसको जस्ट यहाँ से कंट्रोल सी और कंट्रोल वी कॉपी पेस्ट कर लिया। अब जस्ट यहाँ से इसको मूव करके यहाँ ले आइए। ठीक है, यहाँ लाने के बाद अब आपको करना क्या है, देखिए एक बराबर होना चाहिए, तो ये हम लोग का हो जाएगा क्या, ये हम लोग का बैक साइड में यानी फ्रंट में आ जाएगा, ये भी फ्रंट में आएगा और ये भी फ्रंट में आएगा। ये तो पेज वन मोहनदास करमचंद गांधी का हो गया। अभी यहाँ पे हम लोग पहले इसको पेज नंबर टू कर देते हैं। पेज तो राइट साइड से शुरू होगा ना, पेज वन हो गया, ये पेज टू हो गया। अब सेकंड जो हम लोग टॉपिक हम लोग यहाँ पे सेट करेंगे, तो फिर यहाँ पे जस्ट क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करने के बाद फॉर्मेट में जाएंगे, फील्ड में जाएंगे। अब ज़्यादा कुछ करना नहीं है हम लोग को, जस्ट पिक्चर्स को चेंज करना है और उसके टेक्स्ट को चेंज करना है। फिर यहाँ से फ्रॉम फाइल में जाएंगे और फ्रॉम फाइल में जाने के बाद सपोज़ यहाँ पे नेताजी का ले लिया। नेताजी का लेने के बाद अब यहाँ पे जो नेताजी का डेफिनेशन है वो माइक्रोसॉफ्ट Word में ऑलरेडी सेट किया हुआ है, तो यहाँ से सुभाष चंद्र बोस जो है उनका टेक्स्ट को लिया और लेने के बाद यहाँ पे जस्ट क्लिक करके कंट्रोल ए और कंट्रोल we कर दीजिए। ठीक है, कंट्रोल ए किस लिए, सेलेक्ट करके, सेलेक्ट करके कंट्रोल we करने का मतलब वहाँ का टेक्स्ट यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको सुभाष चंद्र बोस जो है वो यहाँ से सिलेक्शन करिए, सिलेक्शन करने के बाद कंट्रोल सी करिए और फिर उसी तरीके से यहाँ सिलेक्शन करके कंट्रोल we कर दीजिए। ठीक है, हो गया। और अब ये सेम फॉर्मेट में चाहिए तो सेम फॉर्मेट में यहाँ से होम में जाके फॉर्मेट पेंटर से हम लोग इसको कर सकते हैं। ये देखिए सेम फॉर्मेट में आ गया, अब उतना कुछ करना नहीं पड़ा, फॉन्ट चेंज करना, कलर चेंज करना, वो सब नहीं करना पड़ा। अब हम लोग को नेक्स्ट क्या करना है, अब हम लोग को नेक्स्ट करना ये है,
ये भी हो गया। इसको भी थोड़ा सा सिलेक्शन
अच्छा एक यहाँ पे ये वाला जो बॉक्स है ना, ये बॉक्स मिसिंग हो गया है यहाँ पे, ये बॉक्स को भी कंट्रोल प्रेस करके।
से इसका साइज थोड़ा इंक्रीज।
Incoming voice call from MD Faison Nassim 2 Tian Street on
तो अब ये पेज वन पेज टू हम लोग का रेडी है। अब जस्ट हम लोग को इतना ही करना है कि हम लोग को यहाँ पे जस्ट क्लिक करना है और कंट्रोल डी से डुप्लीकेट स्लाइड करना है। और डुप्लीकेट स्लाइड लेकिन करने से पहले ना एक काम ज़रूर कर लीजिएगा, जब ये नेक्स्ट पेज में जब ये आएगा तो अभी इसको यहाँ से ये दोनों को ही, यानी ये वाला पूरा सिलेक्शन करके इसको सेंड टू बैक कर दीजिए। अभी आप यहाँ से सेंड टू बैक कर दीजिए, या इसको ब्रिंग टू फ्रंट, ये तो ठीक है, इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर दीजिए। इसको सिलेक्शन करिए ये वाला पेज को, और ये वाला पेज को सिलेक्शन करके इसको ब्रिंग टू फ्रंट कर दीजिए, ब्रिंग टू फ्रंट, फ्रंट में आ गया ये, ठीक है। अब हम लोग को क्या करना है, नेक्स्ट हम लोग को, नेक्स्ट हम लोग को करना ये है, अच्छा और एक काम साथ ही साथ करते चलते हैं हम लोग, अ, इसको यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे, फिर क्लिक करके यहाँ से कंट्रोल डी से डुप्लीकेट स्लाइड करेंगे। डुप्लीकेट स्लाइड करने के बाद अब हम लोग यहाँ से जस्ट टॉपिक को चेंज करते हैं। नेक्स्ट जो हम लोग का टॉपिक है वो यहाँ पे पेज थ्री हो जाएगा और यहाँ पे पेज फोर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट पहले फ़ोटो चेंज कर लेते हैं, डबल क्लिक करके फॉर्मेट में जाके यहाँ से फॉर्मेट में जाएंगे। फॉर्मेट में जाने के बाद शेप फील में जाएंगे, शेप फील में जाके यहाँ से पिक्चर्स में जाएंगे। पिक्चर्स में जाके फ्रॉम फाइल, फ्रॉम फाइल में जाकर अब हम लोग नेक्स्ट जो लेंगे, सपोज हम लोग अंबेडकर का ले लिया, अंबेडकर का लिया और अंबेडकर का लेने के बाद फिर उसका जो टेक्स्ट लेना है, फिर यहाँ से टेक्स्ट में आएंगे। टेक्स्ट में आने के बाद अच्छा अब्दुल कलाम, कोई बात नहीं, आगे पीछे हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं उससे। इसको सिलेक्शन करके कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे जाकर यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल we, ये अंबेडकर का आ गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला टेक्स्ट को सिर्फ सिलेक्शन करना है, सिलेक्शन करके कंट्रोल सी, ये वाला टेक्स्ट को यानी इसके नेम को सिलेक्शन करके कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे क्लिक करके कंट्रोल ए कंट्रोल we, और फिर सेम फॉर्मेट करना है तो यहाँ पे क्लिक करके फॉर्मेट पेंटर, होम में जाके फॉर्मेट पेंटर में जाएंगे और यहाँ पे जस्ट इसको चेंज कर लेंगे, ठीक है। अब ये हो गया, ये भी पेज थ्री भी रेडी हो गया, पेज फोर रेडी करना है, फिर यहाँ पे क्लिक करेंगे, करने के बाद फिर से यहाँ से फॉर्मेट में आएंगे, फॉर्मेट में आने के बाद यहाँ से शेप फील में जाकर फिर यहाँ से पिक्चर्स लेंगे, पिक्चर्स लेके फ्रॉम फाइल में जाएंगे, फ्रॉम फाइल में जाकर अब हम लोग अब्दुल कलाम को ले लिया, ठीक है। फिर यहाँ पे सेंटेंस को चेंज, यहाँ पे उसका टेक्स्ट लाना है। टेक्स्ट लाने के लिए फिर Word में जाएंगे, Word में जाकर यहाँ पे अब्दुल कलाम का जो टेक्स्ट है वो यहाँ से हम लोग सिलेक्शन करेंगे, कंट्रोल सी और यहाँ पे आकर कंट्रोल ए कंट्रोल we, ये अब्दुल कलाम का आ गया। अब यहाँ पे नेम को भी चेंज करना है, जस्ट उसी तरीके से यहाँ से सिलेक्शन कर लेंगे, शॉर्ट में सिर्फ ले लेते हैं, कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। और अब यहाँ से ये
जीएसटी नंबर के सामने हम लोग का जो है पैन कस्टमर का जो पैन नंबर है वो आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं।
यहाँ से टेक्स्ट को सिलेक्शन किया, control C control A control V, ठीक है, ये भी हो गया। पेज फोर भी रेडी हो गया। फिर यहाँ पे ये वाला में क्लिक करेंगे, स्लाइड में क्लिक करके कंट्रोल डी से फिर डुप्लीकेट स्लाइड करेंगे। फिर डुप्लीकेट स्लाइड करने के बाद अब आगे जो है वो लेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो हम लोग का है वो यहाँ पे फिर फ़ोटो चेंज करते हैं। पहले पहले यहाँ से पेज चेंज कर लेते हैं। फोर फोर पेज तक हुआ था ना, अभी हम लोग यहाँ पे फाइव कर देंगे और यहाँ पे कर देंगे सिक्स। फिर यहाँ पे जाकर फ़ोटो चेंज करते हैं, वही पिक्चर फॉर्मेट में जाके यहाँ से शेप फील में जाएंगे, यहाँ से पिक्चर्स में जाएंगे, पिक्चर्स में फ्रॉम फाइल में जाएंगे और फ्रॉम फाइल में जाने के बाद यहाँ से नेहरू जी का ले लिया। फिर नेहरू जी का टेक्स्ट हम लोग को चाहिए तो नेहरू जी का टेक्स्ट हम लोग को नीचे मिल जाएगा। नेहरू जी का टेक्स्ट यहाँ पे हम लोग का है, तो नेहरू जी का शॉर्ट में ही ले लेते हैं, ज़्यादा लेने का ज़रूरत नहीं है, जैसे यहाँ तक ही ले लेते हैं। कंट्रोल सी किया, फिर यहाँ पे जाके क्लिक करके कंट्रोल ए कंट्रोल we कर दिया, ठीक है, नेहरू जी का टेक्स्ट आ गया। अब नेहरू जी के यहाँ पे नाम को सिलेक्शन करेंगे, नाम को सिलेक्शन करने के बाद कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। उसके बाद ये भी रेडी हो गया। अब आ जाते हैं यहाँ पे, फिर यहाँ पे पिक्चर्स चेंज करेंगे, फॉर्मेट में शेप फील में जाके यहाँ से पिक्चर्स में जाएंगे, पिक्चर्स में जाकर बाकी का जो जो बचा हुआ है, जैसे भगत सिंह का ले लेते हैं। उसके बाद तो भगत सिंह का लिया, भगत सिंह का लेने के बाद अब भगत सिंह का हम लोग को टेक्स्ट चाहिए, तो भगत सिंह का टेक्स्ट यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा। भगत सिंह का टेक्स्ट हम लोग ले लिया, कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे जाके कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। भगत सिंह का नेम को सिलेक्शन करेंगे, नेम सिलेक्शन करने के बाद कंट्रोल सी और यहाँ पे कंट्रोल ए कंट्रोल we हो गया। भगत सिंह का भी पेज रेडी हो गया। फिर से यहाँ पे क्लिक करेंगे, कंट्रोल डी से डुप्लीकेट स्लाइड करेंगे। अब यहाँ पे फिर पिक्चर्स को चेंज करेंगे, सेम प्रोसेस है, कोई चेंजेस नहीं हो रहा, सेम वही चीज़ बार बार यूज़ हो रहा है, अगेन अगेन एंड अगेन। अब यहाँ पे नेक्स्ट जो हम लोग का टॉपिक बचा है वो बचा है रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर का ले लिया। फिर यहाँ पे गए टेक्स्ट में, अभी यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर का देखेंगे टेक्स्ट कहाँ पे है, तो रविंद्रनाथ टैगोर का यहाँ पे टेक्स्ट है, इसको सिलेक्शन कर लिया, कंट्रोल सी, फिर ऑल्ट दबाकर टैब प्रेस करने से नेक्स्ट टैब में आ जाते हैं हम लोग, और यहाँ पे जाके control A control V, control A control V, ओहो सॉरी टेक्स्ट कॉपी नहीं हुआ सही से, कंट्रोल, ओहो फोटो भी, फोटोज़ भी आ गया ना साथ में, इसी के लिए control C alt tab and control V, ठीक है। रविंद्रनाथ टैगोर का आ गया। पेज नंबर को चेंज कर लेंगे यहाँ पे, पेज नंबर हो गया ये सेवन और ये हो गया एट, ठीक है। अब यहाँ पे रविंद्रनाथ टैगोर का हेडिंग हम लोग को लेना है, तो यहाँ पे जस्ट इसको सिलेक्शन करके कंट्रोल सी और यहाँ पे जाके कंट्रोल ए कंट्रोल वी। उसके बाद लास्ट टॉपिक जो हम लोग का बचा है उसको ले लेते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ से फील्ड में जाकर पिक्चर्स में जाएंगे, पिक्चर्स में फ्रॉम फाइल में जाएंगे, फ्रॉम फाइल में जाने के बाद यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट जो है रानी लक्ष्मीबाई उसका ले लिया। अब उसका टेक्स्ट हम लोग को लेना है, रानी लक्ष्मीबाई का टेक्स्ट हम लोग यहाँ से सिलेक्शन करके कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे आके इसको ऊपर क्लिक करेंगे, कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। उसके बाद इसके नेम को सिलेक्शन करेंगे, लक्ष्मीबाई के नेम को सिलेक्शन करेंगे, कंट्रोल सी, फिर यहाँ पे आके कंट्रोल ए कंट्रोल we, ठीक है। ये पूरा रेडी हो गया हम लोग का page, page one, page two, page three. अब लास्ट में जो हम लोग को करना क्या है, लास्ट में ये वाला को ही ना हम लोग को कंट्रोल सी कर देना है और यहाँ पे आके नीचे क्लिक करके कंट्रोल we कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे अब हम लोग को सेंटेंस टाइप करना है, जैसे सपोज हमने यहाँ पे लिख दिया
थोड़ा थोड़ा करना है, इसे चार करना है।
That's all,
ये चार को मूव करने के लिए जितना आपको मूव करना है उतना ही आप सिलेक्शन कर लीजिए और सिलेक्शन करने के बाद
यहाँ से फॉन्ट को थोड़ा चेंज कर लेते हैं,
ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से जो दिया हुआ है आपका नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, टोटल दिया हुआ है, डिस्काउंट दिया हुआ है, टैक्सेबल अमाउंट दिया हुआ है, ये सब सेटअप करना है। तो यहाँ पे कितने लाइन के लिए सेटअप किया हुआ है, एक दो तीन चार जो भी है आप उतना आप यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पे मेहनत करना पड़ेगा आपको। सिलेक्शन करिए और इसको जो है राइट क्लिक करके मर्ज कर सिलेक्शन करिए, राइट क्लिक करके मर्ज।
ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे ये तो मैंने कर लिया, इसको फ्रंट में कर लेते हैं, इसको पूरा सिलेक्शन करके यहाँ से यहाँ तक इसको फॉर्मेट में जाके ब्रिंग टू फ्रंट कर देते हैं, ठीक है, ये तो मैंने कर दिया। ये करने के बाद अब ये जो साइड है ना, ये साइड में जो बंदा अपना प्रोजेक्ट बना रहा है वो अपना सारा डिटेल्स यहाँ पे अपना इनपुट कर सकता है, अपना नाम, अपना रोल नंबर, या फिर जिसके बिहाफ में वो बना रहा है, अगर किसी ऑफिस का प्रोजेक्ट बना रहा है तो उस पर कर सकता है। तो सपोज़ हमने यहाँ पे क्या किया, यहाँ पे जस्ट एक टेक्स्ट बॉक्स लेकर यहाँ पे एक ये ले लिया। लेने के बाद इसको कंट्रोल ई से सेंटर किया, साइज़ को इंक्रीज़ कर दिया और यहाँ से ना फॉन्ट को चेंज कर देंगे। फॉन्ट को चेंज करके यहाँ से इसको जस्ट यहाँ से कॉपी किया, कॉपी करके कंट्रोल, इसको कंट्रोल ए किया, फिर यहाँ से एक इसको यहाँ से कंट्रोल प्रेस करके कॉपी किया, यहाँ पे कंट्रोल ए करके यहाँ पे ये मैंने टाइप कर दिया। ठीक है, अब इसको अपना अलग-अलग यहाँ से कलर कर देते हैं। यहाँ से इसको एक ही लाइन में लाना है तो एक ही लाइन में ले आएंगे और यहाँ से फिर इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं और यहाँ से जाके इसके फॉन्ट को थोड़ा चेंज कर लेते हैं और इसके फॉन्ट को भी थोड़ा चेंज कर लेते हैं।
इस तरह से जितना भी
यहाँ पे एक फिर इंसर्ट में जाके एक शेप में जाके शेप में जाएंगे, शेप में जाके एक सपोज़ सर्कल हम यहाँ पे ले लिया। लेने के बाद इसमें जाके हम लोग शेप फील्ड में पिक्चर्स में अपना फ़ोटो आप सेट कर सकते हैं। जो प्रोजेक्ट बना रहा है वो अपना फ़ोटोज़ भी लगा सकता है। सपोज़ मैंने यहाँ पे अपना फ़ोटो एक लगा दिया।
उसके बाद वाला है एस जी एस टी, फिर उसके बाद वाला है
इसको चाहे तो थोड़ा सा यहाँ से और आउटलुक वगैरह या टेक्स्ट वगैरह सेट, सेट कर सकते हैं। यहाँ से फॉर्मेट में जाके यहाँ से बॉर्डर्स वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ से बॉर्डर हो जाएगा, border, outline border, eye dropper tools वगैरह कर सेट कर सकते हैं।
उसके बाद एक छोड़कर यहाँ पे
यहाँ से थ्री डी इफेक्ट भी लगा सकते हैं। पिक्चर इफेक्ट में जाके ये देखिए इस तरह से शेडो वाइज आ जाएगा, जैसा लेना है वैसा ले लीजिए। तो इस तरह ये पूरा पूरा पेज रेडी हो गया हम लोग का। अब इसको अगर बैकग्राउंड कलर देना है तो यहाँ से बैकग्राउंड एक कलर भी दे सकते हैं, लेकिन बैकग्राउंड कलर हम नहीं देंगे फ़िलहाल, जैसा है एज it is वैसे रहेगा। इसको थोड़ा सा इधर मूव कर लेते हैं, ये ठीक है, इसको थोड़ा मूव कर लेते हैं। Thanks for watching my channel unique computer excellence. यहाँ पे एक फ़ोटो आ गया, यहाँ पे चाहे तो अपना एक नेम भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ से अपना नेम टाइप कर लिया। तो जो स्टूडेंट बनाएगा वो अपना सारा डिटेल्स यहाँ पे दे सकता है। अब इसको क्या करेंगे, इसको हम लोग एनिमेशन कर सकते हैं। इसमें एनिमेशन कैसे करेंगे ये हम लोग को पता है। अच्छा, इसको एनिमेशन करने के लिए हम लोग पहले इसको सिलेक्शन करके पहले इसका एनिमेशन अलग दे देते हैं। एनिमेशन में जाके यहाँ से कोई भी एनिमेशन हम लोग सेट कर लेते हैं इसके लिए। जैसे इसके लिए विप ले लिया,
उसके बाद वाला सेल में यहाँ पे लिखा हुआ है ग्रैंड टोटल, ग्रैंड टोटल, ग्रैंड टोटल। उसके बाद
कोई भी एक ले लेते हैं, ठीक है। कोई भी एक लेने के बाद अब यहाँ पे इसके लिए भी एक ले लेते हैं। इसके लिए यहाँ से हम लोग जूम ले लिया, इसके लिए यहाँ से हम लोग फेड ले लिया, इसके लिए इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं यहाँ से, इसके लिए फिर एक यहाँ से,
ऑर्गेनाइजर से नीचे होगा
ठीक है, और इसके लिए फिर एक ले लेते हैं।
सेंटर सेक्शन।
ठीक है, तो सब तो ले लिया हमने। एनिमेशन पेन में जाके ना सबके लिए हम लोग यहाँ पे टाइमिंग ज़रूर लगाना पड़ेगा। राइट क्लिक करके इफेक्ट ऑप्शन, ये तो हम लोग जानते हैं, माइनर सा बात है, ये यहाँ पे सब में वन सेकंड कर दीजिए, नहीं तो फिर आएगा नहीं। फिर फिर ये हो गया। फिर इसके लिए जाके इस पर राइट क्लिक करके इसको वन सेकंड कर दीजिए, इफेक्ट ऑप्शन यहाँ से टाइमिंग में जाके वन सेकंड कर दीजिए इसको भी। ठीक है, इसको मूव कर लीजिएगा ऊपर, है, क्योंकि ये पहले आ गया। अब उसके बाद थर्ड वाला सिलेक्शन कीजिए, थर्ड वाला के लिए फिर राइट क्लिक करके इफेक्ट ऑप्शन में जाके यहाँ पे इसका भी टाइमिंग यहाँ पे वन सेकेंड कर देंगे। करने के बाद फिर ओके करेंगे। उसके बाद लास्ट वन ओवल शेप जो है उसके लिए राइट क्लिक करके इफेक्ट ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से फिर टाइमिंग में जाके इसका भी वन सेकेंड कर देंगे। और उसके बाद इसके लिए, ठीक है, ये सारा कुछ हो गया। अब हम लोग सबसे इम्पोर्टेंट काम करेंगे जिससे ये कर्लिंग पेज हम लोग का काम करेगा। तो हम लोग यहाँ पे ना किसी में भी क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ से चले जाएंगे ट्रांजिशन में। ट्रांजिशन में जाने के बाद यहाँ पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ आपको मिलेगा पेज कर्ल। पेज कर्ल लेने के बाद ये देखिए यहाँ से इसको ऑफ कीजिए, इसको ऑन कीजिए और एटलीस्ट यहाँ पे कोशिश करिए फाइव सेकंड लगाने का, ताकि थोड़ा होल्ड होगा ना तो अच्छा लगेगा देखने में। और यहाँ से अप्लाई टू ऑल कर दीजिए। अप्लाई टू ऑल करने के बाद उसके बाद आप सीधे आ जाइए स्लाइड शो में फ्रॉम बिगिनिंग्स,
फिर उसके बाद यहाँ पे दो सिलेक्शन करेंगे, फिर मर्ज कर देंगे।
क्योंकि हम लोगों ने पाँच सेकंड लिया है इसलिए थोड़ा सा होल्ड, क्योंकि हम लोग को टॉपिक को पढ़ना भी है, किसका टॉपिक है, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पे फाइव सेकंड लगा रखा है। इस तरह से वन बाई वन ये पेज कर्लिंग होगा, पेज टर्न होता जाएगा और हम लोग यहाँ पे डेफिनेशन भी देख सकते हैं, साथ में फ़ोटो भी देख सकते हैं और नीचे बॉटम लाइन में पेज नंबर भी दिखेगा। और ये सारा कुछ जब एंड हो जाएगा तो लास्ट वाला जो लास्ट वन पेज होगा डेट्स ऑल करके आएगा और यहाँ पे ये हम लोग का सारा कुछ इस तरह से शो करेगा।
जो हम लोग का डिटेल्स है।
तो ये था हमारा टॉपिक। अगर इसको कंटिन्यूसली हम लोग को रखना है, जैसे कहीं प्रेजेंट कर रहे हैं कोई मॉल में या कहीं पे, तो ये कंटिन्यू भी रह सकता है। पर कंटिन्यू रखने के लिए आपको स्लाइड शो में ना एक ऑप्शन है यहाँ पे सेटअप शो का, सेटअप शो में जाइएगा और इसको लूप कर दीजिएगा। लूप करने के बाद ओके कर दीजिए। और अगर आपको लगता है ये बहुत ज़्यादा डीले होके आ रहा है तो इतना डीले मत करिए, इसको दो सेकंड ठीक कर दीजिए, अप्लाई टू ऑल। अभी कीबोर्ड से एफ फाइव द प्रेस कीजिए, ये देखिए दो सेकंड ठीक है, ये आया, फिर नेक्स्ट ये आया। इस तरह से वन बाई वन आपका शो करेगा।
अच्छा यहाँ पे एक चीज नोटिस करिए, यहाँ पे पार्ट पार्ट कर सकते हैं।
ठीक है, स्केप करिएगा रुक जाएगा। अच्छा और एक चीज़ है ना, ये वाला सब में ना, ये वाला यहाँ पे कॉपी हो गया ना, इसको हटा दीजिए यहाँ से, टेक्स्ट जो अलग से आ गया ना, टेक्स्ट को डिलीट कर दीजिए।
कैसे करेंगे?
ये हर पेज में हम लोग का शो कर रहा है तो इसको हटा दीजिए, कोई बात नहीं है, यहाँ से डिलीट कर दीजिए।
यहाँ पे जाने के बाद ये वाला जो है इसको पहले सिलेक्शन करिए, इसको सिलेक्शन करने के बाद यहाँ से हम लोग जाएँगे।
ठीक है, तो ये था हमारा आज का टॉपिक PRESENTATION के ऊपर। एक प्रोजेक्ट था, एक प्रोजेक्ट किस तरह से हम लोग कर सकते हैं PRESENTATION के थ्रू, चाहे वो किसी स्कूल का हो या ऑफिस का हो, इस तरह से हम लोग इसको प्रेजेंट कर सकते हैं। That's all, have a nice day.